राग पूर्वी राग पूर्वी की उत्पत्ती पूर्वी थाट से ही हुई है अतह इस राग को पूर्वी थाट का आश्रय राग कहा जाता है इस राग में रिशब और धैवत यानी रे और ध़ ये दोनु स्वर कोमल प्रयोग किये जाते हैं तथा दोनों मध्यम यानि शुद्धम और तीवर्म प्रयोग किया जाते हैं इसके आरुहु में हमेशा तीवर्मध्यम यानि तीवर्म प्रयोग किया जाता है तथा अवरुहु में दोनों मध्यम यानि शुद्धम और तीवर्म प्रयोग किया जाते हैं इस राक के आरुह और अवरुहु में साथ साथ स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राक के जाती संपून संपून है इस राक का वादी स्वर्ग गंधार अर्थात गह है और समवादी स्वर्ग निशाद अर्थात नी है इस राक का गायन समय दिन का अंतिम प्रहर है यह गंभीर प्रकृति का राग है इसकी चलन अधिकतर मंद्र सब्तक और मध्य सब्तक में होती है राग पूर्वी के आरोह अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह नीसारेगारमापाद दानीसार और अब सुनिये आवरोह सानी दापाद मापाद मागाद मागरे सार इस राग की पकड इस प्रकार है नीसारेगारमाद मागरेगारे सार अब प्रस्तुत है राग पूर्वी की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्यलय में निबद्ध है इसमें सूलह मात्राएं होती हैं पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई नीरे गारे गापार पापा पाधा मापमगा मागर नीरे गारे गापार पापा पाधा मापमगा मागर नीरे गारे गापार पाधा मापमगा मागर अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा माम गागा, मा मा धामा आसा सरीसासाATOR नीरे गा नीरे नी माम धा मगा, गामा गा Books अभी आपने सुनी राग पूर्वी की स्वर्मालिका अब सुनी इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल हैं सदा ही सत्य वचन हम बोलें पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई सदा ही सत्य वचन हम बोले सराही सत्य वचन हम बोले दूरा सत्य वचन से होले दूरा सत्य वचन से होले सदा ही सत्य वचन हम बोले सदा ही वचन अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा सदा चार के पथ पर चल कर जेवनक आधर्ष तंजो दे सदा ही सत्य वचन हम बोले सदा ही सत्य अभी आपने सुनी राग पूर्वी की स्वर्मालिका और साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना स्वर्मालिका आधारित एक राग रस बरसे राग रस बरसे राग रस बरसे